कोसी नदी हजारों लोगों की जिंदकी तबहा कर रही है। ये बिहार के मधुबनी जिले के गाउं है, जहां कोसी नदी का तांडव देखने को मिला है। कोशी नदी सिर्फिक नदी ही नहीं बलकि पानी का ऐसा बेकाबू बहाव है जिसने पूरे के पूरे गाउं को बाड में तब्दील कर दिया है। हर घर पानी में पूरी तरीके से जलमगन हो चुका है। यहां के लोग हर साल बाड की चपेट में आते हैं और उनके पास इससे बचने का कोई और विकल्प नहीं है। हैं एक छोटी सी जोपड़ी देख रही होगी यह सामने देख लीजे इस तरफ इंट की हुई है और यह इंट जो है वो तूटा हुआ मकान कह सकते हैं जो कि कोशी के चपेट में जा चुका है। तो यहां से यह लोग क्या कर रहे हैं इस इंट को लेकर जा रहे हैं और जहां यह अपना नया आश्रयस्थल बना रहे हैं वहाँ पर पहुंचकर इस इंट का इस्तिमाल करेंगे और वहां आपने रहने के लिए आश्याना बनाएंगे लोकल 18 ने कोसी नदी के भायंकर रूप को देखने वाले कुछ गाउवालों से भी बात की और उनसे उनका दर्द जाना बाड का नजारा आप स्क्रीन पर देख रहे हैं हम आपको बाड पीड़तों का दर्द उनकी कहानी उनकी ही जुबानी सुनाते हैं हम लोग बेघर हो जाते हैं अभी जो बरतमान में मौझूदा आप लोग जो आए हैं हम लोग का घर कट गिया हम लोग अभी बरतमान में आप देख रहे हैं कि हम लोग भर बना रहे हैं उच्छा अस्थान पर आया है यह भी इस जगह जो है सो बालू मीटी है फिर इस पर होनि आजाता है फिर इस जगह जैंगे तो फिर हम लोग जाएंगे हर साल यहां बाड आती है ली बाड के कारण जो हम लोग जो है इस यह पहली बार नहीं है ऐसा हर साल होता है कोसी नदी की लहरे हर साल घरों को अपने साथ ले जाती है इस साल भी गांवालों ने अपने घर को छोड़ा अब किसी नई और सुरक्षित जगा पर जाने के लिए वहां घर बनाने के अलावा इनके पास और कोई दूसरा विकल्प नहीं हैं कितनी बार कितनी बार लोगों का आशियाना ऐसे ही पानी का प्रकोप जहलता रहेगा सरकार कब ताक इस मामले पर चुप रहेगी तक यह कर रही है आती है अपना हवा पानी देखे अपना एलगसन के समय आता है कर देंगे उसके बाद बाद बेलक्त खतम हो दताा उसके बाद इस सब पर कुछ ध्यान हो गया और नया नया जो मकान बनाये वहाता मकान नदी में 개क कर भिलीन हो गया कोई भी भी वेश्टा है कुछ सारकार कुछ नहीं हम लोह को मदद कर रहा है बुजूर्गों की आखों में चिंता है जवान अपनी जिंदगी की लड़ाई लड़ रहा है और बच्चे भूक और परिशानियों से परिशान हैं महिलाएं अपने घर परिवार को खाना नहीं खिला पा रही गाँ वाले सरकार से क्या चहते हैं आपको ये भी सुनाते हैं आपके माधियम से हम अपने परधन मंतरी को भी कर रहें कि हम लोगका कोई जहा है अस्ता ही रूप से वेवस्ता कर दिया जाए जहाएं जो हम लोग उस जगह उस्तीर हो करके हम लोग चैन से रहेंगे कम से कम से 75-76 पडिवार है जो सारा ये नदी में कट गया है जब हम लोग वहां से आखर के यहां पर बना रहे हैं घर जिस इलाके से मंतरीपद को कोई शुशोभित कर रहा हो शीला मंडल है यहां से और पडिवहन मंतरी है बिहार सरकार की तो जड़ा सोचिये कि जिस इलाके के लोगों ने वोट देकर उन्हें इस लायक बना दिया कि वो बिहार सरकार में मंतरीपद को संभाल सके उनके इलाके के लोगों की समस्या कितनी गंभीर है अजीब बात है इस इलाके से बिहार सरकार के दो मंत्री हैं लेकिन यहां की जिन्दगी में कोई सुधार नहीं आया एक तरफ सरकार करोडों रुपे खडचु करने का दावा करती है दूसरी तरफ इन गाउं में विकास का कोई नामों निशान नहीं है क्या यही है हमारे विकास की कहानी क्या यही है हमारे बिहार की कहानी